Hello students, I am Gurvinder Kaur, senior faculty of Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और आज हम पीपीएससी का यहाँ पे ये हमारा नाइन्थ सेशन है फॉर पीवाईक्यू डिस्कशन। तो पीवाईक्यू डिस्कशन हम यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन नंबर 84 से, right. So okay student, so read the question properly then answer it, ठीक है। कमेंट करना है स्टूडेंट आपको कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। ओके, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं स्टूडेंट सबसे पहले। तो क्वेश्चन पढ़ते कहता है Satavahana rulers were identified through metro means it means कि name derived from that mother, ठीक है। कि मतलब जो सातवाहना रूलर्स थे, ठीक है, वो अपनी मदर लेन से जाने जाते थे। मदर uh, जो उनकी you know कि इट मीन्स कि उनका जो सरनेम वगैरह होता है, जो भी हमारा सरनेम होता है वो हम पेरेंट uh, अपने फादर वाली साइड से अडॉप्ट करते हैं। बट यहाँ पे क्या है, मदर लाइन है, ठीक है, मदर लाइन है यहाँ पे, राइट। तो मेट्रोनिमिक्स है यहाँ पे। In Satavahana rulers the succession to the throne was generally patrilineal, but जो सक्सेशन होता था, मतलब कि जो भी राजा है, आगे राजा कौन बनेगा, राजा का बेटा ही राजा बनेगा, ठीक है। तो इसके बारे में उन्होंने करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है, तो बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है दोनों की दोनों स्टूडेंट यहाँ पे। क्यों है? क्योंकि सातवाहना रूलर्स थे, उनकी आइडेंटिटी जो थी वो मदर लाइन से ही होती थी, ठीक है। मतलब कि वो अपनी मदर का ही नाम जो है वो आगे यूज़ करेंगे। जैसे हम अपने नाम के पीछे ज़्यादातर फादर का नाम यूज़ करते हैं, है ना, आपने देखा होगा, राइट, उन्हीं का हम सरनेम अडॉप्ट करते हैं। बट यहाँ पे क्या है, मदर वाली साइड, मदर क्लेन जो है उसको हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। बट जो उनका रूलर होता था उसका सक्सेशन जो है वो पेट्रीलिनियर ही होता था, मतलब कि फादर आगे अपने बेटे को रूल रूल पास करेगा, वो अपने बेटे को रूल पास करेगा, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन नंबर 85 देखिए यहाँ पे स्टूडेंट्स, पढ़ो क्वेश्चन नंबर 85। कहता है according to Buddhist text who was the first women to enter Sangha and ordinate the bhikkhuni term, ठीक है। सी here students, जो बुद्धिज्म है वहां पे क्या होता था स्टूडेंट्स की जो हमारा रिलीजन है, ठीक है, बुद्धिज्म, उसके अंदर जितने भी भिक्षुक होते थे, भिक्षुक समझते हो आप लोग, भिक्षुक का मतलब होता है जैसे साधु, जैसे आज के टाइम पे आपने साधु देखे होंगे, हिंदू धर्म में साधु होते हैं, इसके अंदर मुस्लिम्स के अंदर पीर होते हैं, है ना, जो गॉड को क्या करते हैं, गॉड गॉड के प्रति बहुत ज़्यादा डिवोशन करते हैं और वो कर्म जो दुनिया के जितने भी काम हैं उनको वो छोड़ देते हैं, मोह माया, ठीक है, मतलब अपनी फैमिली को अबेंडेंट कर देते हैं वो यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से जो भिक्षुक होते थे स्टूडेंट वो संघ में रहा करते थे, ठीक है, संघ में रहा करते थे, जैसे मंदिरों में रहते हैं ना वैसे ही संघ हुआ करते थे किनके, बुद्ध बुद्धिज्म रिलीजन के अंदर। और जो उसके अंदर लोग रहते थे उनको बोला जाता था भिक्षुक, मतलब कि वो वाले लोग जो घर बार छोड़कर वहां पे सिर्फ और सिर्फ बुद्धिज्म की वहां पे मेडिटेशन करने के लिए वो वहाँ पे आए हुए हैं, ठीक है। बुद्धिज्म से रिलेटेड उनकी जो डिवोशन है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो वहाँ पे विमेन की एंट्री जो है वो भिक्षुणी की होती है, ठीक है, भिक्षुणी बोला जाता है उनको। और उस फर्स्ट विमेन का नाम था महादेवी यशोधरा, महादेवी यशोधरा। ये जो हमारे गौतम बुद्ध थे उन्हीं की मदर थी, ठीक है। यश, आ, कौन? महादेवी यशोधरा, ठीक है जी, ओके। आगे चलते हैं फर्दर, तो क्वेश्चन नंबर 86 पे आते हैं, ठीक है। फॉरेन ट्रेवलर्स देखते हैं, कंट्री ऑफ ओरिजिन देखते हैं, ठीक है। फॉरेन ट्रेवलर्स की बात करते हैं, यहाँ पे कहता अब से निकची निकतिन, ठीक है। फिर फिर है हमारा दुराते बरबोसा, फिर हमारा पीटर मुंडी और फिर है हमारा ऑन्टियो, ठीक है, एंटनियो करके है ये। कंट्री ऑफ ओरिजिन बताना और foreign traveller. See here student, foreign travellers के ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। आपने भी पढ़ा होंगे पक्का पक्का, ठीक है, एंशिएंट के अंदर, मिडिवल हिस्ट्री में, ठीक है, आपने देखा होगा कि बहुत सारे फॉरेनर जो हैं वो ट्रैवल करते हैं इंडिया पे और इंडिया से रिलेटेड बहुत सारी वो नॉलेज भी देते हैं इवन, है ना। हमारे टेक्स्ट में लिखा हुआ है, ठीक है, कि चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे ये फॉरेन ट्रैवलर आया, राइट, गुप्ता पीरियड में ये वाला ट्रैवलर आया। मिडिवल टाइम पे भी बहुत सारे फॉरेन ट्रैवलर्स आए जिन्होंने अलग अलग टाइम पे जो इंडिया का कल्चर था, हिस्ट्री थी, उसको उन्होंने एक्सप्लेन किया, ठीक है। तो फॉरेनर ट्रैवल दिए और उनकी कंट्री ऑफ ओरिजिन दिया हुआ है, तो आपको बताना है कि सही कोड यहाँ पे कौन सा है, ठीक है जी, ओके। तो बताइए फिर सही कोड कौन सा है, सही कोड कौन सा है स्टूडेंट, ये आपको बताना है, पढ़ो। हाँ जी, तो बताओ फिर कौन सा सही कोड है। सही कोड है हमारा D, that is the first का है टू, मतलब जो हमारा अफसा नेसी है ये हमारा रशिया से था। फिर जो बरबोसा है वो हमारा कहाँ से होता है स्टूडेंट, स्पेन से। ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, कई बार मैंने एग्जाम में देखा है इसको। फिर हमारा पीटर जो था वो इंग्लैंड से था, और फिर हमारा एंटनियो जो है वो हमारा कहाँ से है स्टूडेंट्स, ओ सॉरी ये स्पेन से है, सॉरी ये हमारा स्पेन से है, और फर्स्ट वन जो है वो हमारा रशिया से है स्टूडेंट, रशिया से, ये हमारा रशिया से है। और जो हमारा बरबोसा है वो हमारा पुर्तगाल से, सॉरी पुर्तगाल से, ठीक है, पुर्तगाल से। बरबोसा जो है वो पुर्तगाल से आता है, ठीक है। पीटर मुंडे जो है वो हमारा इंग्लैंड से आता है, ठीक है जी, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग।
हाँ जी, तो क्वेश्चन पढ़ो 87। कहता है Emperor Akbar classified the land in various categories and fixed different revenues to be paid by each. In this context, examine which of the following defines ploughland. ठीक है, तो यहाँ पे ये प्लाउ लैंड के बारे में क्वेश्चन पुट कर रहे हैं। प्लाउ लैंड के बारे में आप क्वेश्चन पुट कर रहे हैं तो पढ़ो फिर क्वेश्चन क्या चीज़ है। प्लाउ लैंड के ऊपर क्वेश्चन है स्टूडेंट। ठीक है, तो अकबर ने ये डिफाइन की थी, फिक्स्ड की थी कैटेगरीज, ठीक है, और उनको उसी हिसाब से रिवेन्यू पे करना पड़ता था। तो प्लाउ लैंड के ऊपर क्वेश्चन है। प्लाउ लैंड कौन सा होता है स्टूडेंट्स? उपजाऊ लैंड। उपजाऊ लैंड का मतलब क्या है? हमारा फर्स्ट ऑप्शन पढ़िए, land which is annually cultivated for each crop in succession and is never allowed lie fallow. ठीक है, इस लैंड को कभी भी खाली नहीं छोड़ा जाता स्टूडेंट। उपजाऊ लैंड हो तो हर साल जो है वो फसल उगाई जाती है यहाँ पे। इस इट मीन्स हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही क्या हो गया स्टूडेंट, करेक्ट हो गया। बट फिर भी हम बाकी ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। कहता है land left out of cultivation for a time that it may recover strength. नहीं नहीं नहीं, ठीक है, उसको खाली नहीं छोड़ा जाता क्योंकि वो उपजाऊ लैंड हो तो उसको खाली नहीं छोड़ा जाता। फिर कहता है the land that has lain fallow for three to four years, चार पाँच साल के लिए हम उसको खाली छोड़ देते हैं, नहीं, ठीक है। Land uncultivated for the five years and more, नहीं, ये भी नहीं, वो तो फिर वेस्ट लैंड ही हो गया ना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है स्टूडेंट, नंबर वन जो ऑप्शन है, land which is annually cultivated for each crop in succession is never allowed lie fallow. ठीक है जी, ओके, ठीक है जी। तो क्वेश्चन नंबर 88 पढ़िए, 88 नंबर क्वेश्चन पढ़िए। कहता the disorders inquiry committee 1919 1920 headed by Lord Hunter. Lord Hunter एक कमेटी को हेड करता है, ठीक है। The disorder inquiry committee was constituted to investigate disturbances in Bombay, Delhi and Punjab. अच्छा, इस कमेटी के उसने पूछा कि मेंबर कोई कौन नहीं था, नहीं का पूछा स्टूडेंट कि कौन नहीं था, ठीक है। पहला बोलता है G S justice G G C Rankin, दूसरा बोलता है चिमनन लाल, तीसरा बोलता है पंडित जगत नारायण, फिर सुल्तान शमशेर बेग और फिर बोलता है डब्ल्यू एफ राइस, ठीक है। तो कौन नहीं था स्टूडेंट इसके बारे में पूछा है, तो ऊपर थोड़ा हम स्लाइड ऊपर कर लेते हैं। अब आप ऑप्शन चूज कीजिए। हाँ जी, ऑप्शन चूज कीजिए स्टूडेंट्स, कौन नहीं है इसके बारे में पूछा उसने, तो कौन नहीं है स्टूडेंट बताओ, ओनली फोर ऑप्शन, ठीक है। सुल्तान शमशेर बेग जो था ना वो इस कमेटी का मेंबर नहीं था, ठीक है, इंक्वायरी कमेटी का।
सी here student, ऐसे क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं होता। एक्चुअली में ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं ना स्टूडेंट, वो बस वही एक दो बच्चे रेयर चांसेस वाले बच्चे क्लियर करके आते हैं जिनका ऑप्शनल हिस्ट्री रहा होगा कभी ना कभी, या जिनका हिस्ट्री जो है उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ी होगी, या फिर उन्होंने यूपीएससी में उनका हिस्ट्री ऑप्शनल रहा होगा, ठीक है, किसी और एग्जाम की उन्होंने प्रिपरेशन की होगी। अदरवाइज स्टूडेंट ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं ना वो काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं। एट ए टाइम पे पढ़े होते हैं हमने, ऐसा नहीं होता कि हमने पढ़े नहीं होते, पढ़े होते हैं, बट एट ए टाइम पे हमें याद नहीं आता कि भाई कौन मेंबर था और कौन नहीं, खास करके जब ऑप्शन ऐसे पेचीदा से दे रखे हो, है ना। ऑप्शन काफ़ी देखो आप कैसे से दे रखे हैं, two and three, three and four, only four, five, है ना, ऐसे करके ऑप्शन दिए हुए, सेट किए हुए। सो दैट्स वाई स्टूडेंट यहाँ पे क्या है ना, आपको बड़े यू नो या तो आपको ये क्वेश्चन आता होगा, नहीं तो आप स्किप करो, टाइम भी वेस्ट मत करो ऐसे क्वेश्चन पे और आगे निकलो। अगर आपको नहीं पता ना, आप उस पर दिमाग लगाओ ही मत कि अगर उस क्वेश्चन पे आप रुके, सोचा, है ना, फिर आपने लगाया, किया, ऑब्वियसली आपको पता है गलत तो यार होना ही होना है, है ना, क्योंकि इतना वेग आंसर आप कभी भी लगाया हो वो गलत होता ही होता है। हंड्रेड में से कोई एक आधा परसेंट चांस होता है कि आपका सही हो जाए, अदरवाइज सही होता नहीं है, ठीक है। तो दैट्स वाई स्टूडेंट ऐसे क्वेश्चन आप स्किप करो और कभी भी ऐसे क्वेश्चन देख के डीमोटिवेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको भी पता है कि हाँ जी ऐसा तो है नहीं सारे यहाँ पे तीस मार्क खा बैठे हैं, सारी ऑप्शनल हिस्ट्री ऑप्शनल वाले बच्चे बैठे हैं या सबने एम ए हिस्ट्री की हुई है, ठीक है। सो इससे इतना कोई खास कंपटीशन पे फ़र्क पड़ता नहीं है, ठीक है। सो ऐसे क्वेश्चंस को देख के कभी भी घबराया मत करो इतने फैक्चुअल क्वेश्चन को देखकर। तो सुल्तान शमशेर बेग जो थे वो इस कमेटी के मेंबर नहीं थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यही चीज़ें स्टूडेंट आपको सिखाती हैं पी वाई क्यू। पी वाई क्यू जो होता है ना स्टूडेंट, वो यही चीज़ें सिखाती हैं आपको कि एग्जाम के अंदर किस चीज क्वेश्चन को देख के घबराना और किस क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है, ठीक है। ओके, थोड़ी आज मेरी तबीयत खराब है स्टूडेंट, ठीक है, एक्चुअली मुझे कोल्ड हो रखा है, ठीक है, तो थोड़ा आप मेरे साथ एडजस्ट करना, ठीक है। ओके, सो क्वेश्चन नंबर 89 पढ़िए। हाँ जी, कहता है arrange the following in chronological order. Chronological order पूछा है इसने, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है स्टूडेंट। जिसने हिस्ट्री ध्यान से पढ़ी होगी ना वो ये क्वेश्चन कर ले जाएगा पक्का। हाँ, ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं ना स्टूडेंट, ऐसे क्वेश्चन ये करते हैं कंपटीशन को एलिमिनेट, क्योंकि जिसने ध्यान से हिस्ट्री पढ़ी होगी, अच्छे से पढ़ी होगी, उसको ये क्वेश्चन कर ले जाएगा, वो वो क्वेश्चन जो है ना वो कर ले जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन जो होते हैं ना वो कंपटीशन को इंक्रीज करते हैं। तो पढ़ो फिर क्वेश्चन।
तो क्या ऑप्शन है इसका करेक्ट? इसका करेक्ट ऑप्शन है ए, ठीक है। सबसे पहले जो था वो इंडिविजुअल सत्याग्रह हुआ था, ठीक है। सबसे पहले जो है वो हमारा इंडिविजुअल सत्याग्रह हुआ था, ठीक है, ओके। फिर हमारा हुआ था फिफ्थ पे कम्युनल अवार्ड दिया गया था। फिर हमारा टू पे हमारा पूना पैक्ट साइन हुआ था बिटवीन गांधी एंड अंबेडकर जी। फिर हमारा फोर्थ हुआ था इंडिविजुअल सत्याग्रह, और फिर हमारा फर्स्ट हुआ था that is the Wavell plan. Wavell plan आया था 1945 के अंदर, या पूना पैक्ट साइन हुआ था 1932 के अंदर, गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ था 1931 के अंदर, इंडिविजुअल सत्याग्रह 1940s के अंदर हुआ था, कम्युनल अवार्ड 19 इसी के अंदर दिया था उन्होंने, शायद 31 में ही दिया था, 32 में दिया था शायद, राइट, ठीक है। तो इस तरीके से कोई डेट गलत ना हो गई हो या यहाँ पे, ये तो मुझे श्योर श्योर है कि ये 1945 में ही हुआ था, ठीक है, ओके। बट हाँ, थोड़ा मैंने आपको आइडिया दे दिया यहाँ पे, ठीक है। कम्युनल अवार्ड जो है वो सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो होती है उसके अंदर एमसी डोनाल्ड जो है वो देते हैं, ठीक है, कम्युनल अवार्ड, जिसके अंदर जो हमारी डिप्रेस्ड क्लास है, मतलब कि ऐसी कैटेगरी जो है शेड्यूल्ड कास्ट है, उसको अलग से सेपरेट इलेक्टोरेट दे देते हैं, ठीक है, सेपरेट इलेक्टोरेट की यहाँ पे पावर दे देते हैं, ठीक है, जिसको कम्युनल अवार्ड किया जाता है, बोला जाता है, ठीक है, ओके। उसके बाद ही गांधी इरविन पैक्ट साइन होता है, इतना मेरे को याद है अच्छे से कि कम्युनल अवार्ड के बाद जो है वो गांधी इरविन पैक्ट साइन होता है, सॉरी पूना पैक्ट साइन होता है, सॉरी सॉरी पूना पैक्ट साइन होता है, ठीक है, ओके, हाँ जी, ठीक है जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप 90 नंबर क्वेश्चन पढ़िए। New lamps for old, a series of article criticising moderate politics was authorised but see here student, moderate politics समझिए आप। 1885 के अंदर नेशनल हमारी क्या बनती है, इंडियन नेशनल कांग्रेस बनती है, ठीक है। फिर 1905 तक आते आते इसके बाद क्या हो जाता है, यहाँ पे बंगाल डिवीजन हो जाती है 1905 के अंदर। उसके बाद जो है वो दो पार्टीज बन जाती हैं स्टूडेंट, यहाँ पे दो पार्टीज बन जाती है। पहली बनती है मॉडरेट, जो पुराने मेंबर थे, मतलब कि ओल्ड मेंबर्स थे यहाँ पे किसके, आईएनएससी के, जो क्या करते थे, इंग्लिश ब्रिटिशर्स को लेटर लिखते थे, उनको रिक्वेस्ट करते थे कि हाँ जी आप ये लॉ चेंज कर दीजिए, ये ऑर्डर चेंज कर दीजिए, ये जो आपने पास किया ये सही नहीं किया है ना, मतलब वो वेलफेयर के लिए काम करते थे by requesting to the government, ठीक है। एक बनते हैं हमारे एक्सट्रीमिस्ट। एक्सट्रीमिस्ट मतलब कि वो वाला ग्रुप, मतलब ये ज़्यादातर यंगस्टर्स का था, जो जो ये कहते थे कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो कभी भी अपनी पॉलिसीज चेंज नहीं करेंगे।
वो डिवाइड एंड रूल का कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगा के हम पे राज कर रहे हैं। हमें जो है वो वॉयलेंस करना चाहिए यहाँ पे, हमें मतलब you know extreme level की हमें क्या करने चाहिए यहाँ पे, प्रोटेस्ट करने चाहिए, सो that हम जो है ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगा दें, ठीक है, और सेल्फ रूल लेकर आए इंडिया के अंदर, ठीक है। इस तरीके से स्टूडेंट दो यहाँ पे मेन हमारी यहाँ पे आइडियोलॉजीज निकल कर आती है, एक मॉडरेट्स की होती है और एक एक्सट्रीमिस्ट की होती है, ठीक है। तो ये तभी का कॉन्सेप्ट है new lamps for old is series of article criticising moderate politics को वो क्रिटिसाइज करता है, ठीक है, मतलब वो मॉडरेट्स को क्रिटिसाइज करता है। और ऐसा कौन करता है? औरबिंदो घोष करते हैं, ठीक है। बहुत ही फेमस लीडर होते हैं स्टूडेंट, इतने फेमस लीडर होते हैं कि इनसे ब्रिटिशर्स भी डरते हैं, ठीक है। इनकी आइडियोलॉजी, इनका, इनका इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा होता है सोसाइटी के अंदर, ठीक है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। खास करके 1905 के टाइम पे अराउंड में ये बहुत पॉपुलर होते हैं, ठीक है, खास करके यंगस्टर्स के बीच में बहुत पॉपुलर होते हैं, ठीक है जी। ओके ओके, लेट्स सी। हाँ जी, तो आगे 91 नंबर क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट्स, आप फटाफट से पढ़ो भाई 91 नंबर क्वेश्चन। ओके, कहता है during World War two which of the following countries was invaded by Germany under the code name Operation Barbarossa. Operation Barbarossa की अंडर ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू के अंडर जर्मनी किसको इन्वेड करता है? तो किसको इन्वेड करता है? Soviet Union. Very famous question of, very famous question of World War two का, बहुत फेमस क्वेश्चन है वर्ल्ड हिस्ट्री का ये। तो ऑपरेशन बरबोसा के अंडर वो सोवियत यूनियन को क्या करता है, यहाँ पे इन्वेड करता है। कौन करता है? जर्मनी इन्वेड करता है, ठीक है जी। 92 नंबर क्वेश्चन पढ़ो। In 1942 Battle of Midway was fought, Battle of Midway was fought between the naval forces of which of the following nations. किसके बीच में बैटल ऑफ मिडवे लड़ी जाती है? जापान और यूएसए के बीच। बहुत फेमस क्वेश्चन है, बैटल ऑफ मिडवे किसके बीच में लड़ी जाती है? जापान और यूएसए के बीच में, ठीक है जी। ओके, क्लियर है यहाँ पे, ठीक है जी। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम लेक्चर करते हैं ओवर, ठीक है, राइट, ये सेशन यहाँ पे ओवर करते हैं स्टूडेंट्स। तो इसी के साथ स्टूडेंट्स मैं यहाँ पे एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट करने वाली हूँ, दैट इज कि कल से, मतलब कि फर्स्ट नवंबर से हमारा पीसीएस का लाइव ऑफलाइन ऑनलाइन बैच यहाँ पे शुरू होने जा रहा है। तो जिस भी स्टूडेंट्स, जो भी स्टूडेंट्स पीसीएस में अपनी रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इवन नंबर भी मिल जाएगा आपको। सो फटाफट से आप पीसीएस लाइव बैच में इनरोल कीजिए, ठीक है। ये हमारा फुली डेडिकेटेड पीसीएस बैच है, ठीक है, जिसमें आपको ऑफलाइन, ऑनलाइन, लाइव, रिकॉर्डेड हर तरीके की आपको वीडियोस, ठीक है, अ, वीकली बेसिस पे आपके टेस्ट भी होंगे, मंथली बेसिस पे आपके टेस्ट होंगे, विद करंट अफेयर्स हर चीज़ जो है वो आपको कवर किया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। बहुत ही हमारी जो डेडिकेटेड फैकल्टी है स्टूडेंट वो ये बैच लेकर आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो आप जल्दी से एनरोल कीजिए इस बैच के अंदर, ठीक है। कल से ही हमारा शुरू होने जा रहा है और जो हमारा फर्स्ट सब्जेक्ट होगा दैट इज इकोनॉमी, ठीक है, बाय सार्थक सर। तो आप फटाफट से इस बैच के लिए एनरोल कीजिए, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Okay students, so thank you, thank you so much, have a nice day.